तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं Maulana Azad national institute of technology Bhopal 462003 की ओर से यहाँ पे recruitment की जा रही है नॉन टीचिंग पोजीशन के लिए। ग्रुप बी की यहाँ पर पोस्ट हैं जिसके लिए डायरेक्ट recruitment यहाँ पर करने जा रहे हैं। दोस्तों पोस्ट का नेम है सुपरिटेंडेंट जो इन्होंने निकाली है। ये इसमें यहाँ पर ये जो सुपरिटेंडेंट की पोस्ट है ये लेवल 6 की पोस्ट है दोस्तों। 5 वैकेंसी निकाली है, अनरिजर्व के लिए 4 रखी है और ओबीसी के लिए 1 रखी गई है। इसके लिए आपको दोस्तों ऑनलाइन मोड से फॉर्म यहाँ पर सबसे पहले फिल करना होगा। उसके बाद जो हार्ड कॉपी होगी फॉर्म की और बाकी जो भी डॉक्यूमेंट्स आपके होंगे वो सारे आप अटैच करोगे और अटैच करने के बाद एड्रेस पर आपको स्पीड पोस्ट कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो ये जो वेबसाइट है जिस पर जाकर आप अप्लाई करोगे, यहाँ पर आप देखिए W W W dot manit dot A C dot in, ये जो यहाँ पर वेबसाइट मेंशन की गई है ना, ये इंस्टीट्यूट की वेबसाइट है। इस, इस वेब वाली वेबसाइट पर जाकर आप डिटेल एडवर्टाइजमेंट भी डाउनलोड कर सकते हैं और अप्लाई भी आपको यहाँ पर जाकर ही करना होगा। 25/10/2024 से फॉर्म जो है वो ऑनलाइन मोड से सबमिट होना स्टार्ट हो चुके हैं और 24/11/2024 तक आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और जो हार्ड कॉपी है उसको सबमिट करने की जो लास्ट डेट है वो है 4 दिसंबर 2024 साढ़े चार बजे तक। एड्रेस, कौन सा एड्रेस पर आपको हार्ड कॉपी सबमिट करनी है तो अभी हम आगे देखेंगे। देखो दोस्तों यहाँ पे जो एनवलोप है ना, एनवलोप के अंदर आपको क्या करना है, अपना फॉर्म जो है हार्ड कॉपी जो है ऑनलाइन फॉर्म की जो हार्ड कॉपी है वो आपको रखनी है। और उसके बाद बाकी जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, जो क्वालिफिकेशन है, जैसे आपकी ग्रेजुएशन आपने की है, कैटेगरी आपके पास है ना, ये सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह आप लगाओगे तो वो आपको सेल्फ अटेस्ट करने हैं। अपने डॉक्यूमेंट्स आपको सेल्फ अटेस्ट करने हैं और एनवलोप के अंदर आपने वो डालने हैं और इस वाले एड्रेस पर आपको स्पीड पोस्ट करना है। जैसे Maulana Azad national institute of technology Bhopal, link road number 3, near Kali Mata Mandir Bhopal 462003 M P। इस वाले एड्रेस पर आपको स्पीड पोस्ट कर देना है अपने, अ, जो फॉर्म है। और ऊपर से एनवलोप के अंदर, अ, एनवलोप के ऊपर आपको मेंशन करना है। क्या मेंशन करना है कि भाई आपने जो एप्लीकेशन है वो, अ, कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई किया है। जैसे आप लिखोगे application, application for the post of superintendent, okay, ये आपको मेंशन करना है। और यहाँ पर आप देखो सैलरी वगैरह आपकी क्या रहेगी, 9300 से लेकर 34,800 तक अगर आप सेलेक्ट होंगे। ग्रेड पे आपको 4200 का मिलेगा। एज में बताया गया है यहाँ पर 30 साल तक अगर आपकी एज आती है आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और रिलैक्सेशन फॉर डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स है अप टू 5 साल इन अकॉर्डेंस जो भी ऑर्डर वगैरह इशू किया गया हो सेंट्रल गवर्नमेंट के, सेंट्रल गवर्नमेंट की ओर से, तो उसके मुताबिक आपको यहाँ पे रिलैक्सेशन मिलेगा डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स के लिए। अब देखो यहाँ पे अनरिजर्व के लिए क्या है, 4 पोस्ट है ना, अनरिजर्व के लिए 4 हैं, मगर इसमें अगर, आ, कोई कैटेगरी वाले जैसे S C, S T, E W S, ये अगर कैंडिडेट्स अप्लाई करते हैं, कोई कैटेगरी वाले कैंडिडेट्स अगर अनरिजर्व पोस्ट वैकेंसीज के लिए अप्लाई करेंगे तो उनको यहाँ पे किसी भी तरह का रिलैक्सेशन वगैरह यहाँ पर नहीं दिया जाएगा।
ठीक है। और क्वालिफिकेशन में देखिए यहाँ पर फर्स्ट क्लास बैचलर डिग्री आपने की होनी चाहिए या फिर इसके इक्विवेलेंट में किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से किसी भी डिसिप्लिन में तो आप अप्लाई कर सकते हैं, या फिर मास्टर डिग्री अगर आपने की है, अ, किसी भी डिसिप्लिन में, एटलीस्ट 50% मार्क्स के साथ तो भी अप्लाई कर सकते हो। और साथ में इन्होंने बताया कंप्यूटर एप्लीकेशन जैसे वर्ड प्रोसेसिंग, सेपरेट शीट का आपको नॉलेज होना चाहिए, तो ये आपका यहाँ पे देखा भी जाएगा। स्किल टेस्ट भी आपका यहाँ पे होना चाहिए, तो आपको कंप्यूटर एप्लीकेशंस का नॉलेज होना चाहिए। The knowledge of the computer application, word processing, separate sheet shall be assess through skill test के थ्रू आपको यहाँ पर ये जो, अ, मतलब कंप्यूटर एप्लीकेशंस का नॉलेज है ना, ये यहाँ पे टेस्ट किया जाएगा, मतलब स्किल टेस्ट आपका यहाँ पर होने वाला है। तो ये आपका, अ, ये आपको आना चाहिए। बाकी यहाँ पर पोस्टें कम हैं, लेकिन ऑल इंडिया लेवल से सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं अगर जो इंटरेस्ट रखते हैं, जिनके पास, अ, एलिजिबिलिटी जो भी क्राइटेरिया है वो फुलफिल अगर आप करते हैं तो। सिलेक्शन का प्रोसेस यहाँ पे देखो, मेथड ऑफ सिलेक्शन क्या होगा। सबसे पहले तो रिटन टेस्ट और सेकंड होगा स्किल टेस्ट। तो रिटन टेस्ट जो होगा इसमें 40% बताए गए हैं अनरिजर्व ई डब्ल्यू एस ओ बी सी जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 40% बताए गए हैं मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स, और जो S C S T P W D है उनके लिए बताया गया है 35% qualifying marks, minimum qualifying marks. बाकी स्किल टेस्ट में यहाँ पर, स्किल टेस्ट में भी आप देखिए यहाँ पे अनरिजर्व E W S O B C वालों को 40% minimum qualifying marks, S C S T P W D वालों को 35% मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स बताए गए हैं। उसके बाद फिर आपकी यहाँ पर ये जो परफॉर्मेंस है, इस परफॉर्मेंस के बेसिस पर, मतलब written test and, uh, and skill test, इन दोनों की बेसिस पर फिर यहाँ पर जो है फाइनल मेरिट लिस्ट प्रिपेयर की जाएगी और उसको फिर निकाला जाएगा। ये देखिए, applicant must be citizen of India, मतलब अगर आप सिटीज़न ऑफ इंडिया हैं तो किसी भी स्टेट यूटी से बिलोंग करते हैं आप यहाँ पर अप्लाई कर, कर सकते हैं अगर आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं। इसके अलावा फिर यहाँ पर बाकी चीज़ें तो क्लियर हो ही चुकी हैं। फ़ीस हम यहाँ पर देखते हैं। फ़ीस यहाँ पर रखी गई है अनरिजर्व के लिए ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी कैटेगरी वालों के लिए एक हज़ार रुपया। ऑनलाइन मोड से आपको ये पे करना है, नॉन रिफंडेबल है, एक बार आप पे करोगे वापस आपको फ़ीस नहीं मिलेगी। और बाकी जो एस सी में आते हैं, एस टी और पी डब्ल्यू डी और वुमेन जो हैं, इनके लिए किसी भी तरह की फ़ीस नहीं है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट जो है यहाँ पर फॉर्म को फिल कर सकती है। और जैसे मैंने आपको बताया था ना यहाँ पे कि भाई no age relaxation will be allowed to S C S T O B C candidates applying against unreserved, मतलब अगर अनरिजर्व कैटेगरी में जो यहाँ पर पोस्टें हैं, जो वैकेंसी निकाली, इसमें अगर S C S T O B C वाले अप्लाई करेंगे तो उनको कोई भी एज में रिलैक्सेशन वगैरह नहीं दिया जाएगा। ठीक है, तो बाकी एड्रेस मैंने आपको बता ही दिया कि कौन सी जगह पर आपको ये सेंड करना है। फिर से आप यहाँ पर देख लेना, एड्रेस यहाँ पर मेंशन किया हुआ है इनकी ओर से। देखो यहाँ पे to the recruitment cell non teaching Maulana Azad National Institute of Technology Bhopal, link road number 3 near Kali Mata Mandir Bhopal, four six two, दो हज़ार तीन, मतलब four six two zero zero three M P. ये एड्रेस है जहाँ पर आपको ये जो अपनी हार्ड कॉपी है ना सबमिट करनी, मतलब ऑनलाइन भी फॉर्म आपको फिल करना है, उसके बाद हार्ड कॉपी भी उसकी सबमिट करनी है, बाकी रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स को अटैच करके आपकी क्वालिफिकेशन, कैटेगरी जो भी है, जो जो आपके पास डॉक्यूमेंट्स वो सारे अटैच कीजिए, सेल्फ अटेस्ट करके एनवलप के अंदर डालिए और बाहर से इस एड्रेस पर आप सेंड कर लीजिए, ठीक है। और ये भी मेंशन करना किस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया। तो लास्ट डेट यहाँ पर, ओपनिंग डेट यहाँ पर है 25/10/2024, लास्ट डेट क्या है 24/11/2024 और हार्ड कॉपी को सबमिट करने की लास्ट डेट है 4/12/2024, 4:30 बजे तक वहाँ पे पहुँच जानी चाहिए। बाकी यहाँ पे बताया गया है कि कोई भी डिफ़िकल्टी अगर आपको आती है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट करने में, इसके रिलेटेड में, तो आप यहाँ पर मस्ट बी एड्रेस टू, ये यहाँ पर जो आईडी मेंशन की गई है इस पर आप इनको लिख कर बता सकते हो जो भी आपको डिफ़िकल्टी फेस होती है। तो होप करता हूँ सारी चीज़ें आपको क्लियर हो चुकी होंगी। So thank you very much.